हेलो एवरीवन, ये एक क्वेश्चन करने जा रहे हैं हम लोग जो कि हमारा एग्जाम में आया हुआ है, SBTE के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है बाबू। और ये 2007 में पूछा है, उसके बाद फिर बीच में तुम्हारा ये पूछा है 12 13 में, 13 में पूछा है, फिर ये 15 में पूछा है, फिर उसके बाद 17 में पूछा है, फिर 18 19, 3 साल तो लगातार ये पूछा है, 17 18 19 लगातार पूछा है। तो ये बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है और इसको बढ़िया समझेंगे हम लोग। देखिएगा, ऐसे क्वेश्चन को बनाने के लिए बेसिकली क्या करते हैं, जहाँ पे x tends to alpha होता है और नीचे x minus alpha या x tends to y नीचे x minus y दिया हुआ है, ऐसा कुछ भी क्वेश्चन है, तो ऐसे क्वेश्चन को बनाने के लिए हम लोग मान लेते हैं लेट z बराबर x minus alpha. z बराबर हमने क्या मान लिया, x minus alpha मान लिया। अब बच्चा ये जो z बराबर हमने x minus alpha माना है, ये इसलिए माना था कि लिमिट को हम जीरो कर सकें। तो जब हम यहाँ पर देखो वेरिएबल मेरा x है और अल्फा जो है वो कांस्टेंट है, ये जो x है ना ये वेरिएबल होता है, जो पहले लिखा होता है ये वेरिएबल होता है और ये कांस्टेंट होता है। तो x मेरा वेरिएबल है और अल्फा कांस्टेंट है, और जब हमने इस, इसको x minus alpha को z मान लिया तो अब जो मेरा वेरिएबल है वो z है। पहले वेरिएबल x था, अब z है। पहले जो लिमिट था वो x में लिमिट था, अब जो नया लिमिट होगा वो z में होगा। तो हम लिखेंगे when x tends to alpha z tends to क्या होगा, तो x की जगह पे अल्फा रखेंगे, अल्फा माइनस अल्फा कट जाएगा, क्या आ जाएगा जीरो, यानी आपके पास आ गया z tends to zero. क्या आ गया बच्चा, z tends to zero आ गया। यानी अब जो हम नया लिमिट यहाँ पे लिखेंगे लिमिट z tends to zero, x की जगह पे, क्योंकि x को हटाना है हम लोगों को, x को रिप्लेस करना है ना, x की जगह पे हम क्या लिखेंगे, देखिए ये z, ये अल्फा इधर जाएगा तो x की जगह पे क्या हो जाएगा z plus alpha, और यहाँ पे है साइन अल्फा, साइन अल्फा तो कांस्टेंट है जैसे वैसे लिखा जाएगा। और यहाँ अल्फा की जगह पे फिर से हम लोग क्या लिखेंगे, अल्फा की जगह या अल्फा की जगह पे कुछ नहीं लिखेंगे, अल्फा जैसे वैसे रहने देंगे। यहाँ पे साइन एक्स की जगह पे, एक्स की जगह पे क्या लिखेंगे बच्चा, z plus alpha, क्या लिखेंगे, z plus alpha लिखेंगे, और डिवाइडेड बाई नीचे देखो x minus alpha को हमने z माना है, इसकी जगह पे हम z लिख देंगे। ठीक है, समझ में आया बात। तो हमने वेरिएबल मेरा x था उसको हमने z माना, फिर हमने लिमिट चेंज किया, लिमिट में x की जगह पे जो लिमिट था वो पुट कर दिया, तो z tends to zero आ गया, तो मेरा नया लिमिट जीरो हो गया। और जहां जहां पे x यानी जो वेरिएबल था उन सब की जगह पे z जो हमने माना वो लिख दिया। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे बच्चा, तो लिमिट z tends to zero, यहाँ देखो साइन अल्फा को मल्टीप्लाई करो, z sine alpha plus alpha sine z हो जाएगा, अब minus alpha sine z plus alpha ये तुम्हारे पास है, और डिवाइडेड बाई क्या है तुम्हारा z है। ठीक है, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं, पार्टीशन कर लेते हैं बीच से, दो जगह पे सॉल्व करते हैं। अब इसको हम लोग सॉल्व कर रहे हैं आगे, देखिए limit z tends to zero, इस z अल साइन अल्फा बटा z को अलग कर लो, z sine alpha बटा z मेरा अलग हो गया, ठीक है। और इन दोनों में से देखो कुछ कॉमन निकल रहा है, अल्फा कॉमन निकल रहा है, तो अल्फा कॉमन निकाल लो, क्या बचेगा sine alpha minus sine z plus alpha, और नीचे तुम्हारा हो जाएगा z, ठीक है। दोनों अलग अलग कर लिया, अभी ये लिमिट डिवाइड बांटा नहीं है इसलिए हमने लिमिट पूरे में लगा दिया, ठीक है। देखिए बढ़िया समझिएगा बाबू, कुछ नहीं हुआ है यहाँ पे, हमने क्या किया है, z को z sine alpha बटा z अलग कर लिया और अल्फा अल्फा में से अल्फा कॉमन निकाल लिया, साइन अल्फा ये बचा और z इसको अलग दे दिया। ये वाला z और ये वाला z cut जाएगा, तो अब तो इसमें कोई वेरिएबल बचा नहीं, तो लिमिट की इसकी जरूरत है नहीं। ये डायरेक्ट ऐसे लिखा गया साइन अल्फा प्लस लिमिट बाहर निकल गया, limit z tends to zero, और ये वाला भी अल्फा जो है ये क्योंकि कांस्टेंट है इसलिए बाहर लिख देंगे, बचेगा अंदर में sine alpha minus sine z plus alpha, ठीक है, और बटा z, ये मेरे पास बच जाएगा। ये अल्फा क्योंकि कांस्टेंट था इसलिए लिमिट से बाहर हो गया, यहाँ z cut गया तो कुछ भी वेरिएबल बचा नहीं इसलिए लिमिट इसमें आएगा नहीं, ये कांस्टेंट है बाहर निकल गया, ठीक है। चलिए और आगे समझिए। अब बच्चा मेरा साइन अल्फा जैसे वैसे रहेगा और ये alpha limit z tends to zero, यहाँ sine C minus sine D का फॉर्मूला लगेगा। कौन सा फॉर्मूला लगेगा, sine C minus sine D. Sine C minus sine D का फॉर्मूला होता है two cos C plus D alpha plus Z plus alpha by two, sine C plus D यानी two cos C plus D by two, ये sine C minus sine D का फॉर्मूला होता है two cos C plus D by two, और साथ में साइन सी माइनस डी यानी अल्फा माइनस जेड, और क्योंकि माइनस है यहाँ प्लस है तो ये भी माइनस अल्फा हो जाएगा बाई टू डिवाइडेड बाई तुम्हारा है जेड, ठीक है। ये मेरा आ गया। अब देखिए इसमें मेरे पास आया था साइन अल्फा, यहाँ बीच में प्लस का साइन है, प्लस अल्फा, यहाँ देखिए ये जो लिमिट है मेरा limit z tends to zero, फिलहाल अभी टू क्योंकि यहाँ लिखा नहीं है तो अभी यहीं लिख देते हैं, इसको हम लिख सकते हैं कॉस, देखो इन दोनों को जोड़ो तो क्या आएगा two alpha plus z by two, है ना, और यहाँ से अल्फा अल्फा कट जाएगा तो क्या बचेगा sine minus z by two, और डिवाइडेड बाई क्या है जी तुम्हारे पास जेड, ठीक, कोई दिक्कत है किसी को? चलो अब ये जो टू है इसको बाहर निकाल दो बच्चा, sine alpha plus two alpha limit z tends to zero. अब इसमें कॉस वाले में हम लिमिट पुट कर देते हैं, ठीक है, कॉस वाले में लिमिट पुट कर दो यहाँ पे, या फिर अगले स्टेप में चाहो तो अगले स्टेप में पुट कर सकते हो क्योंकि लिमिट हम लिख चुके हैं तो काटने की जरूरत है नहीं।
हम यहाँ पे अभी जैसे है two alpha plus z by two वैसे ही लिखते हैं और इसको अलग से दे देते हैं, साइन का माइनस बाहर निकाल देते हैं। यहाँ से माइनस बाहर निकाल देंगे तो ये जो प्लस था मेरा ये क्या हो जाएगा, अब माइनस हो जाएगा क्योंकि माइनस बाहर निकल गया। तो ये बचा z बटा टू और सिर्फ z इसको दे देंगे। क्यों इसको देंगे? क्योंकि z तो मल्टीप्लाई में है, कहीं भी एक ही जगह जाएगा, या तो यहाँ जाएगा तो यहाँ जाएगा। लेकिन साइन को क्यों दिया? क्योंकि साइन z बटा z जो होता है वो वन होता है, इसलिए इसको z दिया है, ठीक है। अब चलिए लिमिट का वैल्यू यहाँ पुट कीजिए। लिमिट का वैल्यू यहाँ जब पुट करेंगे, देखिए z का वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो ये जीरो हो जाएगा, बचेगा कॉस टू अल्फा बटा टू, टू टू कट जाएगा तो क्या बचेगा कॉस अल्फा। यानी आपके पास जो बेसिकली आंसर आने वाला है वो समझिए, हमारे पास जो नीचे से बच रहा है, नीचे मेरा क्या था, नीचे था मेरा, देखिए यहाँ पे बढ़िया समझिए, ये था मेरा साइन अल्फा, तो हम यहाँ लिखते हैं यहाँ पे sine alpha minus two alpha, और जब यहाँ आपने z put किया तो कॉस टू अल्फा बटा टू, टू टू कट जाएगा, कॉस अल्फा बचेगा, यानी कॉस अल्फा और लिमिट यहाँ पर बचेगा z tends to zero sine z by two, sine क्या बच रहा है मेरे पास, साइन z बटा टू डिवाइडेड बाई z। अब देखो आपने पढ़ा होगा ट्रिग्नोमेट्री लिमिट में कि साइन के एंगल में जो होता है वही नीचे चाहिए, जो एंगल में है वही नीचे चाहिए। एंगल में z by two है तो नीचे भी चाहिए वन बाई टू, तो टू से यहाँ डिवाइड करेंगे, टू से यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, तब ये वन होगा। सेम सेम जब एंगल होता है तो ये वन हो जाता है, ठीक है। तो sine alpha minus two alpha cos alpha, इसकी वैल्यू वन हो जाएगी, ये साइन जेड बाई टू बटा जेड बाई टू वन हो जाएगा, सिर्फ आपके पास बचेगा क्या टू, यानी आपके पास बचेगा वन बाई टू, और ये टू और ये टू कट जाएगा, तो आपके पास फाइनल आंसर जो आएगा वो sine alpha minus alpha cos alpha है, ठीक है। तो ये मेरा फाइनल आंसर हो गया। समझ में आ रही है बात सब लोगों को? बाबू मेरा ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हो ये VVI question है, तो ये VVI का पावर इन्फिनिटी वाला क्वेश्चन मान लो, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बहुत बार रिपीट करता है। देखिए आप ये सत्रह अठारह उन्नीस लगातार तीन साल पूछा है, तो आपके एग्जाम SBTE में पूछ सकता है, इसलिए आप इसको बढ़िया से प्रैक्टिस कीजिए। और SBTE का ये SBTE का बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है लिमिट का। ओके, मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट प्रॉब्लम में, और ऐसे ही प्रॉब्लम के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने ग्रुप्स में शेयर करना मत भूलिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।